नमस्कर दोस्तों मैं सुजीत आपका वीडियो में स्वागत है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं कोईला किस परकार का संसाधन है तो आ न भी करनिये कोईला किस परकार का संसाधन है तो आ न भी करनिये तो याद रखेगा दोस्तों कोईला किस परकार का संसाधन है आ न भी करनिये तट रेखा कितने किलोमीटर छेतर सीमा अप वर्जक आर्थिक छेतर कहलाते हैं तट रेखा कितने किलो मीटर छेतर सीमा अब वर्जक आर्थिक छेतर कहलाते हैं तो दोसब नौटकल मिल तट रेखा कितने किलो मीटर छेतर सीमा अब वर्जक आर्थिक छेतर कहलाते हैं तो दोसब नौटकल मिल डांको की आर्थ वेवास्ता का समद्ध है तो संसाधनों के अनियोजित विदोहन डांको की आर्थ वेवास्ता का समद्ध है संसाधनों के अनियोजित विदोहन तो याद रखेगा दोस्तों डांको की आर्थ विवस्ता का सवंध है संसादनों के अन्योजित विदोहन समूंद्र छेत्र में राजनेतिक सीमा के कितने किलोमीटर छेत्र तक राष्टिय संपदा निहित है तो 15.5 किलोमीटर समूंद्र छेत्र में राजनेतिक सीमा के कितने किलोमीटर छेत्र तक राष्टिय संपदा निहित है तो 15.5 किलोमीटर तो याद रखेगा दोस्तों समूंद्र छेत्र में राजनेतिक सीमा के कितने किलोमीटर छेत्र तक राष्टिय संपदा निहित है 15.5 कि कि मुख कारण है पंजाब में भूमी नीमनी करन का मुख कारण है तो याद रखे दोस्तों पंजाब में भूमी नीमिकरन सुपानी क्रीशी किसराज में परचलित है तो उत्रा खांड उत्रा खांड प्राणियों के सरीर में कितना परतीसत जल की मातरा निहित होती है तो याद रखेगा दोस्तो प्राणियों के सरीर में कितना परतीसत जल की मातरा निहित होती है तो 65 पुर्ठीशत अ कि बिहार में आती जल्दोहन से किस तत्प का सकेंदरन बढ़ा है तो याद रहेगेगा दोस्तों बिहार में अतिजिन दोहन से किस तर्थ का सक्यान में वढ़ा है तो आर्सेनिक कि बिहार में कितने परतिस्त भागोलिक छेत्र में बन का फैलाव है बिहार में कितने परतिस्त भागोलिक छेत्र में बन का फैलाव है 20 पर 30 um बिहार में कितने पर 30 वहलिक चेतर में वानों का फ्यलाव है रहाध में किस राज में वहलों का सबसे जबन श्रच्छन एवं प्रवांधन की द्रिश्टी से वनों का वर्गृत किया गया है तो तीन वर्ग में दोस्त आसा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर सच में पसंद आया होगा तो किसी न किसी के साथ शेयर जरूर किजिएगा और मैं मिलूंगा जोस जुनून मोटिवेशन के साथ अगले वीडियो में धन्यवाद